एक चर का मान देने पर बीजीय व्यंजकों को हल करना। आज हम देखेंगे एक चर यानी वेरिएबल का मान देने पर बीजीय व्यंजकों यानी Algebraic expression को हल करना। आपने पहले भी बीजीय व्यंजकों यानी Algebraic expressions के बारे में पढ़ा है। आइए अब इसे एक उदाहरण की मदद से दोहराएं। कोमल की माताजी की आयु उसकी आयु की दो गुनी से सात वर्ष अधिक है। यदि कोमल की आयु के वर्ष हो तो उसकी माताजी की आयु ज्ञात करने के लिए व्यंजक बनाइए। जैसा कि हम जानते हैं कि कोमल की आयु के वर्ष है और कोमल की माताजी की आयु बराबर दो गुना कोमल की आयु जमा सात बराबर दो गुना के जमा सात बराबर दो के जमा सात। अतः माता जी की आयु ज्ञात करने के लिए व्यंजक होगा दो के जमा सात। आइए हम सीखें कि यदि किसी व्यंजक में एक चर का मान दिया हो तो उसे कैसे हल किया जाता है। चलिए इसको समझने के लिए एक प्रश्न हल करते हैं। व्यंजक x की घात दो जमा तीन एक्स घटा चौदह का मान ज्ञात कीजिए यदि x बराबर तीन है। हमारे पास x का मान तीन है तो अब हम x की जगह तीन लिखेंगे। अब x की घात दो बन जाएगा तीन की घात दो और तीन एक्स बन जाएगा तीन गुना तीन। अब हमारा व्यंजक है तीन की घात दो जमा तीन गुना तीन घटा चौदह। तीन की घात दो होता है तीन गुना तीन बराबर नौ और तीन गुना तीन होता है नौ। तो इनके मान रखने पर हमें मिलेगा बराबर नौ जमा नौ घटा चौदह। नौ जमा नौ होता है अठारह तथा अठारह घटा चौदह होता है चार, अतः उत्तर होगा चार। उदाहरण दो, निम्नलिखित व्यंजक को सरल कीजिए तथा इनके मान ज्ञात कीजिए जब a का मान पाँच है। A की घात दो घटा तीन गुना a जमा दो। इस व्यंजक को सरल करने पर हमें प्राप्त होगा बराबर a की घात दो घटा तीन ए घटा छह। अब इस व्यंजक में a का मान पाँच रखते हैं बराबर पाँच की घात दो घटा तीन गुना पाँच घटा छह।
बराबर पच्चीस घटा पंद्रह घटा छह बराबर पच्चीस घटा इक्कीस बराबर चार। तो हमारा उत्तर होगा चार। आज हमने देखा एक चर का मान देने पर बीजीय व्यंजकों को हल करना। अगले वीडियो में हम कुछ उदाहरणों से इसे और अच्छे से जानेंगे। धन्यवाद।